हेलो मेरे भाइयों, तो कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद है सब दोस्त बढ़िया होंगे और मज़े में होंगे। जैसे कि मैं आप सभी को पहले बोलता था कि बस इलेक्शंस ख़त्म होने दीजिए, भर्तियां जो हैं उनकी लाइन लगने वाली है, तो वैसा ही कुछ होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो देखिए, तब बोल रहा था कि पढ़ लो पढ़ लो, तो जिन जिन भाइयों ने कमान संभाल ली टाइम के सर, तो वो तो बढ़िया है। एक और नई भर्ती जो है मेरे भाई आ चुकी है, New Rally, ठीक है। New Rally नई भर्ती जो है वो आ चुकी है सभी यूनिट वालों के लिए, जहाँ जो कह सकते हैं आप कि डिफेंस के प्रेमी है, डिफेंस प्रेमी के लिए सभी के लिए भर्ती है। और भी बहुत सारी आ रही हैं। BSF तो भाई कह लीजिए कि अब ताबड़तोड़ भर्तियां निकाल रहा है लगातार, एक से बढ़कर एक, एक से बढ़कर एक, अलग अलग डिपार्टमेंट में जो है BSF भर्तियां कंडक्ट करवा रहा है। और ये कुछ ऐसी भर्ती है जो मैं आपके लिए भी लाया हूँ कि जो आपके लिए सही रहेगी और आप इसमें जाने के लायक भी हैं, ठीक है। लायक इन दी सेंस मेरा कहने का क्या मतलब है कि आपको क्वालिफिकेशन ऐसी, ऐसी जो है वो सभी की होगी, क्योंकि ये एग्जीक्यूटिव की है। बाकी कोई रहेंगी स्पोर्ट्स की रहेंगी, कोई कुछ रहेंगी, कोई कुछ, कोई इंजीनियर्स की रहेंगी, तो उसमें बहुत कम बच्चे जो हैं वो पार्टिसिपेट कर पाते हैं। तो चलिए, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स BSF के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है। इसका जो है सबसे पहले देख लेते हैं इसमें क्या क्या है और कौन कौन सी भर्तियां आई हैं। क्लियर है? तो इससे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी दोस्तों से एक बात कहना चाहूँगा कि चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लो मेरे भाइयों, और अपने सभी दोस्तों के साथ फैला दो इस वीडियो को, शेयर कर दो, ठीक है, ताकि और जिन जिन का भी ये सपना है यूनिफॉर्म लेने का, तो वो सब इसकी तैयारी में लग जाएं। टाइम थोड़ा है, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी आपको, डेफिनेट सी बात है। तो स्टार्ट कब से हो रही है मेरे भाई? तो नाइन्थ ऑफ जून, ठीक है, नाइन्थ ऑफ जून से जो है वो स्टार्ट हो रही है और फॉर्म जो है इसके एट्थ ऑफ जुलाई तक लगेंगे, आठ जुलाई तक जो है इसके फॉर्म लगेंगे और नाइन से स्टार्ट हो रहे हैं। एक नंबर, दूसरा नंबर ये देखिए, ये यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, अगर कोई भी डाउट रहता है आपको तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि भर्ती जो है वो किस किस पोस्ट पे निकली है। मेल फीमेल, लड़का लड़की दोनों जो है वो देख सकते हैं इसके लिए, लड़का लड़की दोनों देख सकते हैं। सबसे पहले आपको बात करता हूं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की, जिसे हम एएसआई बोलते हैं। एक होता है sub inspector double star, ASI होता है एक स्टार के बाद, ठीक है। एक तो निकली है एएसआई की स्टेनोग्राफर और कॉम्बैट कॉम्बैटेंट स्टेनोग्राफर में एक नंबर, और दूसरा नंबर जिसमें मुझे लगता है सबसे ज़्यादा बच्चे जो हैं जाएंगे वो है HEAD CONSTABLE की मिनिस्ट्रियल, ठीक है, क्लियर है। HEAD CONSTABLE की मिनिस्ट्रियल की निकली है जिसमें ऑलमोस्ट बच्चे मैं कह सकता हूं जाएंगे। और ये सब किसके अंदर आ रही हैं? capf, ठीक है, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स के अंदर आ रही हैं। और वारंट ऑफिसर की भी जो है भर्ती इसमें निकली हुई है, हवलदार की है असम राइफल में, ये सब जो है भर्तियां निकली हुई हैं। चलिए इसके नीचे अब देख लेते हैं इंपॉर्टेंट जो जो चीज़ें इन्होंने बताई हुई हैं। ये सब जो है ये आप पढ़ लीजिएगा, ये बेसिक है, वही जो आपको मैंने बताया कि कौन कौन सी है। ASI की है, स्टेनोग्राफर में, HEAD CONSTABLE की है, मिनिस्ट्रियल में, वारंट ऑफिसर है, हवलदार क्लर्क है असम राइफल में, ठीक है। ये सब भर्तियां जो है निकली हुई हैं। अब इसके सिवा बात करते हैं कि कितनी कितनी पोस्ट जो है मेरे भाई निकली हुई हैं और किस किस के लिए कितनी पोस्ट हैं। बात करते हैं सबसे ऊपर पहले वाले की, तो इसमें क्या है, ये है ASI के लिए, sub inspector, assistant sub inspector stenographer के लिए है ये, और वारंट ऑफिसर जो कि असम राइफल में है उसके लिए है, ठीक है। ये उनके लिए है। देख लीजिए यहाँ पे CRPF में है, मेल फीमेल दोनों लिखा हुआ है। टोटल जो है 21 आएंगी इसमें। ये आपकी अनरिजर्व्ड, EWS, OBS, OBC, SC और ST, ये सभी आपकी कैटेगरीज हैं। इनमें आप अपनी अपनी भर्ती जो है वो देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। उसके बाद BSF की भी है, BS के, BSF की है 17। ITBP ने यहाँ पे मौका मारा है 56 लेके, और ITBP से भी ऊपर दिल खोल के सामने आया है CISF। 146 जो है वो पोस्ट निकाली है किसने, CISF ने। और CISF जो है ये one of the best job में आती है, क्योंकि यहाँ पे वर्क लाइफ बैलेंस जो है वो बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। आप कह सकते हैं कि जॉब के साथ साथ आपको और काम करने का भी जो टाइम यहाँ पे मिल जाता है। और SSB में जो कि कितनी है, 3 पोस्ट जो है वो टोटल आई हैं। ये तो करेंगे वो बच्चे जिनकी क्वालिफिकेशन अच्छी है या जो अच्छे लेवल पे पढ़ रहे हैं या जो स्टेनो में जाना चाहते हैं, ठीक है, स्टेनो वाले हो गए। अब ये आ गया जो सबसे प्यारा है और जो सबसे ज़्यादा भरा जाएगा, वो है कौन सा, HEAD CONSTABLE का, मिनिस्ट्रियल का मेरे भाई, ठीक है। हवलदार क्लर्क भी है यहाँ पे। हवलदार क्लर्क किस में है, बस असम राइफल में है और किसी में नहीं है, ठीक है। और HEAD CONSTABLE जो है, सबसे पहले बात कर लो CRPF की। CRPF की, CRPF वाले कौन से होते हैं, जो छत्तीसगढ़ के नक्सल इलाके में होते हैं, ठीक है। CRPF 282, 282 पोस्टें जो है CRPF ने यहाँ मारी हैं। BSF ने 302 पोस्ट जो है वो BSF दे रही है। ITBP 163 पोस्ट दे रही है। CISF यहाँ भी दिल खोल के सामने है, 496 पोस्ट जो है दे रही है, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है मेरे भाई। मेल फीमेल दोनों के लिए है, मेल के लिए भी है और फीमेल्स के लिए भी है, कोई भेदभाव नहीं है। सभी जो जो एलिजिबल है, जो फोड़ सकता है वो फोड़िए। इनमें होगा क्या, इनमें होगा क्या, इनमें एक चीज़ का ध्यान रखिए, इनमें एक तो स्टेनोग्राफी का टेस्ट होता है और दूसरा टाइपिस्ट का, ठीक है। शॉर्ट हैंड स्टेनो और टाइपिंग का टेस्ट होता है एडिशनल जो होता है, बाकी सब ऑलमोस्ट आपका सेम ही रहेगा, ठीक है। अब डिटेल नोटिफिकेशन जो है वो फिलहाल इसमें नहीं आया हुआ है। जैसे डिटेल नोटिफिकेशन आएगा उसमें आपकी हाइट, चेस्ट, वेस्ट जो कुछ भी दिया होगा वो सब आपको यहाँ पे मेंशन कर देंगे। और वो कब निकलेगा, नाइन्थ ऑफ जून को निकलेगा। तो सभी दोस्त जो हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरे भाइयों, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो, ताकि जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो मैं वीडियो आपको डाल दूंगा, तो आप जो है आगे से उसकी तैयारी वहां से ही स्टार्ट कर देंगे।
एक मेन बात रहती है इसकी सिलेबस की, ठीक है। कुछ बच्चों को डाउट हो सकता है कि सर सिलेबस जो है वो इसका क्या रहेगा। देखिए इसको कंडक्ट कौन करवा रहा है, इसे कंडक्ट कौन करवा रहा है मेरे भाई, तो कंडक्ट करवा रहा है BSF. तो आप कह सकते हैं कि BSF के बेस्ड ही इसका सिलेबस रहेगा। BSF अगर कंडक्ट करवा रहा है तो नॉर्मल सी बात है कि BSF अपने तरह के जो सिलेबस उसका चल रहा है एग्जाम्स के लिए वही रखेगा, ठीक है। इसमें 20-20 नंबर के आते हैं, 20 नंबर के जीके, 20 की रीजनिंग, 20 की हिंदी या इंग्लिश, 20 का मैथ्स और 20 का बेसिक कंप्यूटर आप कह सकते हैं। उम्मीद अभी ये है, और हो सकता है कि बेसिक कंप्यूटर ना आए तो उसकी जगह ये चार सब्जेक्ट तो पक्का जो है मेरे भाइयों आपको आने ही वाले हैं, क्योंकि CAPF में, SSC में यही चार सब्जेक्ट जो है वो मेन आते हैं। अगर आपने अभी पीछे लास्ट SSC का एग्जाम दिया होगा तो डेफिनेटली आपकी तैयारी जो है वो अच्छी रही होगी। तो ये एक आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा मौका है, ठीक है। इसको छोड़िएगा मत। जब आपके फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट होंगे तो डेफिनेटली मैं आप सभी को इन्फॉर्म कर दूंगा मेरे भाई। क्लियर है? तो मौका अच्छा है, बने रहिए चैनल के साथ। और भी बहुत सारी भर्तियां अभी आने वाली हैं, तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, आपको सभी अपडेट्स मिलते रहेंगे। ऐसा ना हो कि कोई एक ऐसी ज़बरदस्त भर्ती आके निकल भी जाए और आपको पता भी ना चले, इसलिए बोल रहा हूँ चैनल सब्सक्राइब कर लो, भर्ती जो जो आएगी अपडेट आपको मिलता रहेगा। तो दीजिए इजाज़त मेरे भाइयों, जय हिंद, जय भारत।